नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
कि 19वीं शताब्दी में जो सोशल रिफॉर्म मूवमेंट इंडिया में हुए थे उनमें वुमेन का क्या रोल रहा था। इसके साथ ही साथ हम कुछ वुमेन से रिलेटेड, वुमेन के रिफॉर्म से रिलेटेड मूवमेंट जो थे उन्हें भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में इस पूरे टॉपिक को कवर करते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है, what was the role of women in the socio-religious reform of nineteen century? 19वीं शताब्दी के सामाजिक-धार्मिक सुधारों में महिलाओं की क्या भूमिका थी? तो हम बताएंगे आंसर के इंट्रोडक्टरी पार्ट में कि 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में समाज में महिलाओं की स्थिति बहुत निराशाजनक थी। बाल विवाह, बहु विवाह, सती प्रथा, कन्या भ्रूण हत्या और पर्दा प्रथा जैसी प्रथाएं प्रचलित थीं और महिलाओं को ना तो संपत्ति का अधिकार था और ना ही शिक्षा तक उनकी पहुंच थी। यह माना जाता था कि अगर एक महिला शिक्षित होती है तो वह विधवा हो जाती है। उस समय पुरुषों और महिलाओं के बीच मतभेद बहुत प्रमुख थे। तो इसके बाद 19वीं शताब्दी के शुरुआत में कुछ पुरुष समाज सुधारक आगे आते हैं और महिलाओं के उत्थान के लिए उन्होंने काफ़ी संघर्ष किया। काफ़ी सारे सोसाइटी में चेंजेस लेकर के आते हैं, वो अपने थॉट्स शेयर करते हैं और उससे महिलाओं की स्थिति समाज में सुधरती है। तो वो कौन-कौन से सोशल रिफॉर्मर्स थे और उन्होंने कौन-कौन से मूवमेंट चलाए थे, आगे हम देखते हैं। तो समाज में महिलाओं की स्थिति को सुधारने के लिए सबसे पहला नाम आता है राजा राम मोहन रॉय जी का। इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी और इनका ये मानना था कि बदलाव समाज के लिए ज़रूरी है और जो समाज के बुरे रीति रिवाज हैं उन्हें समाज से दूर करने की अब ज़रूरत आ गई है। इन्होंने पश्चिमी शिक्षा के ज्ञान को फैलाने के लिए और महिलाओं के में लिए समानता लाने के लिए काफ़ी काम किया और इनका सबसे इम्पॉर्टेंट काम था कि इन्होंने सती प्रथा के खिलाफ आवाज़ उठाई। उस टाइम पे ये हुआ करता था कि अगर किसी महिला का पति मर जाता था तो उसे अपनी जान देनी पड़ती थी, उसे सती होना पड़ता था। तो ये इनह्यूमन प्रैक्टिस, अमानवीय प्रथा जो प्रचलित थी उस टाइम पे, इसके सुधार के लिए राजा राम मोहन रॉय ने एफर्ट किए और इन्हीं के एफर्ट से अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया। तो आपके लिए ये क्वेश्चन है कि उन अठारह सौ उनतीस में जब सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया उस time governor general of India कौन थे, किनकी गवर्नर जनरलशिप में ये एक्ट पास हुआ था। इसके अलावा राजा राम मोहन रॉय ने बहुत सारी किताबें भी लिखी थी। इनकी फेमस किताब है मिरातुल अकबर, और इनकी ये एक मोनोथिज्म में बिलीव किया करते थे। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं राजा राम मोहन रॉय के बारे में। और एक और पॉइंट है, राजा राम मोहन रॉय को राजा की उपाधि दी थी मुगल किंग अकबर टू ने। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। इसके बाद दूसरा नाम आता है ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी का। इन्होंने विधवा पुनर्विवाह के लिए कार्य किया था और इन्हीं के एफर्ट से 1856 में हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ था और इन्होंने लड़कियों के लिए एक स्कूल भी खोला था। तो आप, ये क्वेश्चन भी है आपके लिए कि एक हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट 1856 ये किसकी गवर्नर जनरलशिप के टाइम पे आया था। इसके बाद नाम आता है वीरेशलिंगम पंतुलु का। इन्होंने विधवा पुनर्विवाह के लिए कार्य किया था तेलुगु भाषी क्षेत्रों में। तो ये वीरेशलिंगम पंतुलु का नाम एनसीईआरटी में मेंशन है, तो इसलिए आपको ये नाम याद रखना ज़रूरी है। इन्होंने भी विडो रीमैरिज के लिए काम किया था और तेलुगु स्पीकिंग एरिया में काम किया था। इसके बाद नाम आता है दयानंद सरस्वती जी का। तो 1875 में इन्होंने बॉम्बे में आर्य समाज की स्थापना की थी और इनका आर्य समाज भी विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया करता था। फिर बी मालाबारी और जी एच देशमुख, इन्होंने भी विवाह के लिए सहमति की उम्र बढ़ाने के लिए काम किया और इनके प्रयासों से अठारह सौ इक्यानवे में सहमति की आयु अधिनियम पारित किया गया। बेसिकली बी मालाबारी और जी एच देशमुख ने जो बाल विवाह की एज होती है उसको बढ़ाने का काम किया था और जो अठारह सौ इक्यानवे में एक्ट पास होता है इससे मिनिमम एज फॉर कंसेंट 12 साल कर दी जाती है, यानी 12 साल से कम उम्र की बालिकाओं का विवाह नहीं किया जाएगा। इसके अलावा ज्योतिराव फुले का नाम काफ़ी फेमस है। इन्होंने अपनी पत्नी सावित्रीबाई फुले के साथ मिल करके बहुत सारे सोशल रिफॉर्म के काम किए और बेसिकली इन्होंने बैकवर्ड क्लासेस के अपलिफ्टमेंट के लिए काम किया और महिलाओं के एजुकेशन के लिए काम किया था। फिर डी के कार्वे का नाम काफ़ी फेमस है महिलाओं के एजुकेशन से रिलेटेड, तो इन्होंने हिंदू विधवाओं के उत्थान के लिए काफ़ी काम किए थे। इसके अलावा हिंदू विधवाओं को व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए इन्होंने पुणे में विधवा विवाह विधवा घर खोला था। तो इस तरह से जब महिलाओं को पुरुषों का समर्थन मिला, पुरुष आगे आए और उन्होंने महिलाओं के रिफॉर्म के लिए, सोसाइटी में उनकी स्थिति को सुधारने के लिए काम किए, तो उनमें भी एक जोश आया और कुछ महिलाएँ फिर आगे निकल कर के आती हैं और वो और महिलाओं के लिए कार्य करती हैं, उनकी स्थिति को सुधारने के लिए काम करती हैं, उन्हें एजुकेशन देती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस बनाती हैं, जिन्हें हम आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि स्टडी फॉर civil services के पेड ग्रुप से स्टार्ट हैं। आप नीचे दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट करके इन पेड ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको वन टू वन गाइडेंस मिलेगी। इसके साथ ही साथ आपको इन सारे वीडियोस की पीडीएफ मिल जाएगी। आपको और भी पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएंगे जिससे आपका सिलेबस पूरी तरह कवर हो जाएगा। इसके साथ ही साथ आपकी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी और आंसर्स रिव्यू भी किए जाएंगे, तो आपकी प्रिपरेशन बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। आप नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉन्टैक्ट करें और इन ग्रुप्स को ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन सी महिलाएं आई थी आगे समाज सुधार आंदोलन में उतरी थी और इसके साथ ही साथ उन्होंने कौन-कौन से आंदोलन चलाए थे, कौन से संगठन बनाए थे।
तो सबसे पहला नाम आता है राज सुंदरी देवी का। राज सुंदरी देवी ने कोई बहुत बड़े लेवल पर रिफॉर्म मूवमेंट नहीं चलाया था। ये अर्लीस्ट वुमेन राइटर्स में से एक थी। इन्होंने चुपके से अपने घर के किचन में काम करते करते पढ़ना लिखना सीखा था और इन्होंने फिर अपनी आत्मकथा लिखी जिसका नाम था अमार जीवन। उसके बाद नाम आता है पंडिता रामाबाई सरस्वती का। तो पंडिता रामाबाई सरस्वती एक उच्च जाति की महिला थी और एक इन्होंने जो उच्च जाति की महिलाओं में, उच्च जाति की हिंदू महिलाओं में जो उनकी दयनीय स्थिति हुआ करती थी, उन पर एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था miserable lives of upper caste Hindu women. इन्होंने विधवाओं को आश्रय प्रदान करने के लिए पूना में एक विधवा गृह की भी स्थापना की थी। इसके साथ ही साथ इन्होंने शारदा सदन की शुरुआत करी थी, जिसमें महिलाओं को ट्रेनिंग दी जाती थी। ये महिलाओं के लिए एक स्कूल था। फिर अठारह सौ सत्तानवे में इन्होंने मुक्ति नामक महिलाओं और बच्चों के लिए एक स्कूल की स्थापना की थी। इसके साथ ही साथ इन्होंने आर्य महिला समाज की भी स्थापना की थी। फिर नाम आता है माताजी महारानी तपस्विनी का। जैसे कि एक सोशल रिफॉर्म मूवमेंट में हमने देखा कि दो तरीके के रिफॉर्मिस्ट हुआ करते थे, दो तरीके के समाज सुधारवादी थे, एक थे रिफॉर्मिस्ट और एक थे रिवाइवलिस्ट। रिवाइवलिस्ट का मानना था कि जो हमारा एंशिएंट कल्चर था वो बेहतर था और अब हमारे समाज में अशुद्धियाँ आ गई हैं जिसे दूर करके हमें वापस एंशिएंट कल्चर को अपनाना चाहिए। वहीं रिफॉर्मिस्ट का मानना था कि अब हमें मॉडर्न थिंकिंग को अपना करके अपनी सोसाइटी को रिफॉर्म करना चाहिए। तो माताजी महारानी तपस्विनी एक रिवाइवलिस्ट थी, पुनरुत्थानवादी थी। इन्होंने 1893 में महाकाली पाठशाला की शुरुआत करी थी और इस पाठशाला में महिलाओं को हिंदू रिलीजन के अकॉर्डिंग एजुकेशन दी जाती थी, जिससे कि वो आगे जा कर के अच्छी वाइफ्स, अच्छी डॉटर इन लॉ, अच्छी मदर बन सकें। उसके बाद नाम आता है बेगम रुकैया सखावत हुसैन का। इन्होंने 1909 में भागलपुर में मुस्लिम लड़कियों के लिए एक शैक्षणिक संस्थान की शुरुआत करी थी और उसके बाद 1911 में इन्होंने कलकत्ता में शेखावत मेमोरियल गर्ल्स स्कूल की भी स्थापना करी थी। तो बेसिकली बेगम रुकैया सखावत हुसैन ने मुस्लिम लड़कियों के लिए एजुकेशन की शुरुआत करी थी, मुस्लिम वुमेन को इन्होंने एजुकेशन दी थी, लेकिन इनके इंस्टीट्यूशन में जितने भी नियम कायदे थे, मुस्लिम लॉज थे, वो उनको फॉलो किया जाता था ताकि इन्हें ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस ना फेस करनी पड़े। उसके बाद सरला देवी चौधरानी ने 1910 में इलाहाबाद में भारत स्त्री महामंडल की स्थापना करी, जिसका उद्देश्य था पर्दा प्रथा को ख़त्म करना, महिलाओं को शिक्षा देना और उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार लाना। तो one of the initial organisations जो बनी थी वुमेन की, उसमें से एक नाम है सरला देवी चौधरानी की भारत स्त्री महामंडल का। फिर रामाबाई रनाडे, इन्होंने भारत महिला परिषद की स्थापना करी 1904 में मुंबई में।
फिर मेहरीबाई टाटा ने 1925 में राष्ट्रीय महिला परिषद की स्थापना करी थी और ये जो राष्ट्रीय महिला परिषद यानी नेशनल काउंसिल ऑफ वुमेन थी, ये नेशनल ब्रांच थी जो इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ वुमेन थी उसकी। फिर मार्गरेट कजन्स का नाम आता है, उन्नीस सौ सत्ताईस में अखिल भारतीय महिला सम्मेलन की स्थापना करी थी। तो ये हमने देखे कि कौन सी महिलाएँ आगे आई थी, उन्होंने कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशंस बनाए थे, कौन कौन से मूवमेंट चलाए थे, काफ़ी फेमस नाम थे और ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, तो आप इन्हें ज़रूर याद रखिएगा। उसके बाद हम अपने आंसर को कंक्लूड करते हैं। हम आंसर को कंक्लूड करेंगे ये बताते हुए कि जैसा कि हम देख सकते हैं 19वीं शताब्दी के अंत तक महिलाओं ने सुधार आंदोलनों में भाग लेना शुरू कर दिया था और 20वीं शताब्दी में उन्होंने राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में भी सक्रिय रूप से भाग लिया था। सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू ने महिलाओं के लिए अधिक समानता और स्वतंत्रता के लिए अपना समर्थन दिया था और कई राष्ट्रवादी नेताओं ने भी पुरुषों और महिलाओं के लिए पूर्ण मताधिकार का वादा किया था स्वतंत्रता के पश्चात। तब तक उन्होंने महिलाओं से कहा कि ब्रिटिश विरोधी संघर्षों पर वो ध्यान केंद्रित करें। तो बेसिकली जैसे 19वीं शताब्दी में महिलाओं के लिए रिफॉर्म मूवमेंट चले, उनकी सामाजिक स्थिति में सुधार आया, उन्हें एजुकेशन मिली, उससे उनमें हौसला बढ़ा। और फिर हम देखेंगे ट्वेंटी सेंचुरी में जब मूवमेंट चलते हैं, फिर गांधी जी आते हैं, उस टाइम पे बहुत सारी महिलाएँ राष्ट्रीय आंदोलनों में बहुत बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लेती हैं। तो ये सब अभी हम आगे आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। और सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू इक्वालिटी के पक्ष में थे कि हर महिलाओं को अधिकार वो मिलना चाहिए, हर अधिकार मिलना चाहिए जो पुरुषों को मिला हुआ है। उसके साथ ही साथ जो नेशनलिस्ट लीडर थे उन्होंने वादा किया कि स्वतंत्रता के बाद महिलाओं और पुरुषों को मताधिकार मिलेगा एक जैसा। फिर लेकिन उन्होंने कहा कि तब तक महिलाएँ जो अपना समर्थन आंदोलन को दे रही हैं वो देती रहें, जिससे हमें स्वतंत्रता मिलेगी और स्वतंत्रता के बाद उन्हें उनके सारे अधिकार दिए जाएँगे। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि बैकवर्ड क्लासेस में सुधार लाने के लिए, उनकी स्थिति में सुधार लाने के लिए कौन-कौन से मूवमेंट चलाए गए थे। तो बने रहिएगा चैनल के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.